दोस्तों आज इस वीडियो में मैं Redmi 10 के साथ Redmi 10 Prime का सारा फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस इस वीडियो में मैं कंपेयर करूंगा और वीडियो के एंड में ये भी बताऊंगा कौन सा फोन आज का डेट में बेस्ट है। सो दोनों में से एक फोन को अगर आपको खरीदना है तो कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि दोनों फोन ही देखिए 10 से 12,000, 12,000 का या 12,500 के अंदर आप लोगों को मिल जाएगा। सो दिखने में भी मोर और लेस सेम टाइप का ही दिखता है, सारा कॉन्फ़िगरेशन में भी मोर और लेस सेम ही टाइप का है, तो फिर भी कुछ फर्क है यहाँ पे जरूर आप लोगों को जानना चाहिए, क्योंकि आप 12,000 या 12,500 आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो तो जरूर आपको पता होना चाहिए कि आपका इन्वेस्टमेंट सही जगह पे हो रहा है या नहीं। तो चलिए सारा फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों अभी मेन फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस को कंपेयर कर लेते हैं। तो Redmi 10 and Redmi 10 power, तो देखिए यहाँ पे Redmi 10 and Redmi 10 power दोनों का कुछ लुक कुछ एक ही टाइप का है। तो यहाँ पे अच्छा खासा कलर वेरिएंट भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल Redmi 10 का कुछ फीचर्स यहाँ पे देख लेते हैं। तो आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो यहाँ पे बहुत ही अच्छा लुक है। पीछे का जो कैमरा है आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे जो कैमरा का जो फॉर्मेट सेटअप है यहाँ पे जस्ट यहाँ पे स्क्वायर लुक में यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए नीचे जो यहाँ पे दो कैमरा है, 50 मेगापिक्सल एंड 2 मेगापिक्सल और फ्लैश है। और नीचे देखिए पूरा स्क्वायर शेप में यहाँ पे आपका कैमरा फॉर्मेट दिया गया है यहाँ पे, और फिंगरप्रिंट सेंसर ठीक नीचे है एक कोने में, आप स्क्रीन पे आप लोग देख पाओगे। तो इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो यहाँ पे जो फ्रंट कैमरा है, this is not a punch hole display. यहाँ पे आप लोग को water drop notch type display आप लोगों को यहाँ पे दिख जाएगा। सो ठीक ठाक है दिखने में तो अच्छा खासा, क्योंकि फोन भी इतना कुछ हाई कॉस्टली नहीं है। यहाँ पे 10 से 12 हज़ार के अंदर आप लोगों को daily day to day use करने लायक एक फ़ोन है। तो ठीक ठाक आप लोगों को यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगा। तो चलिए सारा फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं। तो ये तो था Redmi 10 का स्टोरी। अभी Redmi 10 power का कुछ फोटोज आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पर भी कुछ स्क्वायर फॉर्मेट में कैमरा फॉर्मेट को दिया गया है, कैमरा सेटअप को स्क्वायर फॉर्मेट में सेट किया गया है। यहाँ पे आप लोगों को दिख जाएगा। यहाँ पे कैमरा कॉन्फ़िगरेशन सेमी टाइप का है और जो फ्लैश है और उसके बगल में एकदम नीचे आप लोगों को फिंगरप्रिंट सेंसर आप लोगों को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों को water drop type notch display आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरीके का कुछ फॉर्मेट है। तो चलिए अभी मेन जो कंपैरिजन है, मेन फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस को लेकर जो कंपैरिजन मैं करूंगा उसको शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल Redmi 10 को अगर आज का डेट में आप खरीदने जाओगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे 4 GB 64 GB को लोगे तो ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेटली 10,000 आपको देना होगा। और 6 GB 128 GB अगर आप परचेस करना चाहोगे तो अराउंड 11,000 11,000 आपको लगेगा। नेक्स्ट अगर Redmi 10 power की बात करें तो यहाँ पे एक ही वेरिएंट है 8 GB 128 GB, यहाँ पे आप लोगों को 14K पे करना होगा, 14,000 आपको पे करना होगा। कलर वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे देखिए Redmi 10 यहाँ पे आप लोगों को 5 कलर वेरिएंट आप लोगों को मिल जाएगा। और Redmi 10 power यहाँ पे आप लोगों को ओनली 2 ही कलर वेरिएंट मिलता है। तो देखिए अगर आपको ज़्यादा कलर चाहिए तो आपको मिलेगा Redmi 10 में, क्योंकि Redmi 10 power में ज़्यादा कुछ कलर वेरिएंट है नहीं। तो नेक्स्ट साइज एंड वेट को लेकर बात करते हैं तो Redmi 10 देखिए दोनों Redmi 10 and Redmi 10 power दोनों का height, width, thickness and weight same he type का। तो देखिए यहाँ पे हाइट आप लोगों को दोनों में मिल जाएगा 169.59 mm। नेक्स्ट विड्थ आप लोगों को मिल जाएगा 76.56 millimetre and thickness आप लोगों को मिल जाएगा 9.13 मिलीमीटर एंड वेट दोनों में ही आप लोगों को मिल जाएगा 203 ग्राम। तो साइज एंड वेट को लेके यहाँ पे कुछ फर्क आप लोग निकाल नहीं पाओगे। तो स्टोरेज को लेके बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए first of all Redmi 10 यहाँ पे आप लोगों को 4 GB and 6 GB, 4 GB and 6 GB LPDDR4X RAM आप लोगों को मिल जाएगा और आप लोग रैम को अप टू 8 GB boost कर सकते हो। और उसके बाद आप लोग को रोम की बात करोगे तो 64 GB and 128 GB दो रोम वेरिएंट आप लोगों को मिल जाएगा एंड यहाँ पे मेमोरी टाइप मिल जाता है UFS 2.2। और उल्टा तरफ Redmi 10 power की बात करें तो यहाँ पे देखिए रैम वेरिएंट 8 GB मिलता है, LPDDR4X RAM मिलता है, up to 3 GB RAM expandable, आप लोगों को 3 GB up to 3 GB आप लोग रैम को एक्सपांड कर पाओगे। और नेक्स्ट 128 GB वाला रोम यहाँ पे मिलता है, UFS 2.2 storage मिलता है। तो देखिए अगर आपको ज़्यादा रैम चाहिए, मेरा कहने का मतलब आप गेमिंग वगैरह कुछ करते हो, जो नॉर्मल गेमिंग वगैरह होता है, बहुत हाई एंड तो गेमिंग यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप डे टू डे नॉर्मल छोटा मोटा गेमिंग करते हो और बहुत गेमिंग के शौकीन हो तो आप लोगों को Redmi 10 power की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे 8 GB RAM मिलता है। और अदरवाइज देखिए यहाँ पे अदरवाइज यहाँ पे अगर आप Redmi 10 को खरीदोगे तो यहाँ पे 4 या 6 GB RAM ही आप लोगों को मिल पाएगा। और दोनों फोनों को आप लोग, दोनों फोनों का जब मेमोरी है, मेमोरी को आप लोग एक्सपेंड कर पाओगे अप टू 512 GB तक। तो नेक्स्ट दोनों फोनों में आप लोगों को डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड स्लॉट आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस को लेकर। तो दोनों फोनों में आप लोगों को मिल जाएगा 6.7 inch LCD display, second water drop type notch आप लोगों को दोनों में आप लोगों को मिल जाएगा। और यहाँ पे Redmi 10 यहाँ पे HD+ resolution आप लोगों को मिलेगा और जहाँ पे रेजोल्यूशन होगा 1650 बाई 752 पिक्सल यहाँ पे रेजोल्यूशन आप लोगों को मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर Redmi 10 power की बात करें तो यहाँ पे HD+ resolution ही मिलेगा, पर यहाँ पे आपको बेटर रेजोल्यूशन मिलेगा, 2400 बाई 1080 पिक्सल रेजोल्यूशन आप लोगों को मिल जाएगा। तो दोनों में आप लोगों को brightness, typical brightness up to 400 nits तक आप लोगों को टिपिकल ब्राइटनेस मिल जाएगा दोनों में ही। और दोनों में आप लोगों को गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो नेक्स्ट कैमरा कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे, दोनों में आप लोगों को 50 megapixel rear camera, 50 megapixel rear camera और उसके साथ एक 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा आप लोगों को मिल जाएगा। सो सेकंड जो एक 2 मेगापिक्सल कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का जो कैमरा है, दोनों का ही कॉन्फ़िगरेशन सेम ही है। और सेल्फी कैमरे की बात करोगे तो दोनों में आप लोगों को 5 मेगापिक्सल का कैमरा आप लोगों को दिख जाएगा। और वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करोगे तो दोनों में सेम टू सेम एक ही टाइप का आप लोग सेम टाइप का वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फ्रंट कैमरे को यूज़ करके आप लोग को अप टू 1080 पिक्सल और 720 में करो कोई बात नहीं है, अप टू 30 FPS तक कर पाओगे। और रेयर कैमरे को यूज़ करके आप लोग 1080 मैक्सिमम अप टू 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। और दोनों फोनों में ही आप लोगों को 10x digital zoom आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सो कैमरा सेक्शन में ज़्यादा कुछ अंतर है नहीं, आप लोगों को ज़्यादा कुछ नज़र नहीं आएगा, फर्क नजर नहीं आएगा। नेक्स्ट अगर प्रोसेसर एंड ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों फोनों में आप लोगों को मिल जाएगा Snapdragon 680 processor which is based on 6 nanometer process. And यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे देखिए, स्पीड दोनों में सेम ही मिलेगा, अप टू 2.4 गीगाहर्ट्ज स्पीड आप लोगों को मिल जाएगा। फर्क यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम में तो देखिए Redmi 10 आता है Android 11 के साथ Redmi 10 आप लोगों को मिल जाएगा with Android 11 and Redmi 10 power आप लोगों को Android 13 के साथ मिलेगा। सो ये एक नोट करने लायक एक पॉइंट है। तो अगर आपको अपडेटेड एंड्रॉयड वर्जन चाहिए तो आपको खरीदना होगा Redmi 10 power। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे बैटरी एंड चार्जर। सो दोनों में सेमी टाइप का बैटरी एंड चार्जर है। सो दोनों में आप लोगों को मिल जाएगा 6000 मिली एम्पियर का battery with 10 watt charger. So यहाँ पे मैक्सिमम सपोर्ट करेगा अप टू 18 वाट, पर बॉक्स के अंदर आप लोगों को सिर्फ 10 वाट ही है। आप लोगों का ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा फास्ट चार्जर चाहिए तो आप मार्केट से परचेस करना होगा। नेक्स्ट और बायोमेट्रिक्स की बात करें तो देखिए दोनों में बैक साइड फिंगरप्रिंट सेंसर कैमरे के ठीक नीचे आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो। नेक्स्ट और सेलुलर नेटवर्क की बात करें तो दोनों यहाँ पे जो सिम है डुअल सिम दोनों में ही लगता है, दोनों फोन ही दोनों सिम पोर्ट यहाँ पे 4G network supported है। और यहाँ पे ब्लूटूथ वर्जन कनेक्टिविटी की बात करें तो ब्लूटूथ वर्जन यहाँ पे 5.0 मिलता है और उसके बाद 3.5 mm ऑडियो जैक पोर्ट दोनों में आप लोगों को मिल जाएगा। Redmi 10 और Redmi 10 power दोनों में आप लोगों को सिंगल स्पीकर मिलता है, FM radio मिलता है। सो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो, मैं सारा फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस को कंपेयर किया between Redmi 10 and Redmi 10 power. So अब मैं बताऊंगा कौन सा आज का डेट में अगर आप खरीदोगे तो किस smartphone को खरीदना चाहिए। सो क्योंकि अगर आप देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो टॉप वेरिएंट की बात करोगे तो Redmi 10 का टॉप वेरिएंट अगर लोगे तो 11,000 ऑलमोस्ट आ जाएगा, आपको पे करना होगा। और Redmi 10 power को अगर आप परचेस करना चाहोगे तो यहाँ पे 14,000 आप लोगों को पे करना होगा। सो ऑलमोस्ट 3,000 का फर्क है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे लार्जर रैम आपको मिलेगा Redmi 10 power में ही। अगर आप गेमिंग का शौकीन हो या आपको रैम ऐसा कुछ काम करते हो मोबाइल में जहाँ पे ज़्यादा रैम की ज़रूरत होता है तो ऐसा सिचुएशन में आपको ज़रूर जाना होगा, आपको ज़रूर खरीदना होगा Redmi 10 power, क्योंकि यहाँ पे स्पेस ज़्यादा होता है, गेमिंग अच्छा कर पाओगे यहाँ पे। तो Snapdragon 680 की बात करें तो दोनों में ही Snapdragon 680 है। सो दोनों का जो CPU performance होता है सेमी टाइप का मिलेगा। और एक Snapdragon 680 this is a power efficient chipset, so 4G chipset. So यहाँ पे आप लोग जब बैटरी को आप यूज़ करोगे तो minimum to minimum power consumption यहाँ पे होता है। सो दोस्तों अगर आज का डेट में खरीदना चाहोगे तो ज़रूर आप लोगों को जाना चाहिए Redmi 10 power के साथ, अगर आपको ज़्यादा गेमिंग पसंद है। नहीं तो अगर आप डे टू डे यूज़ करोगे तो आप Redmi 10 it's okay for you. So ये था छोटा सा वीडियो, I hope आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल था। ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thanks for watching.